हेलो एंड वेलकम स्टूडेंट. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे neet 2022 की। काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जो हमें कमेंट कर रहे थे कि सर neet 2022 की जो एग्ज़ाम डेट है वो कब तक हो सकती है, और क्योंकि काफ़ी अभी neet 2021 में का जो कंप्लीट है, जो काउंसलिंग की प्रक्रिया है वो लगभग एंड में आ चुकी है स्टूडेंट। तो अभी काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझे कमेंट करें कि सर neet 2022 के बारे में बताओ, हमें प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है और मतलब जो आपका syllabus है और जो syllabus पैटर्न है वो क्या 2021 वाला रहेगा या कुछ अलग होगा, क्योंकि कोरोना वायरस के कारण सभी को पता है कि 2021 में syllabus है वो रिड्यूस हो गया था। तो इस बार क्या syllabus वही रहेगा या पहले जो syllabus चलता आ रहा है वही neet 2022 में पूछा जाएगा। तो काफ़ी सारे कंफ्यूज है। तो इस वीडियो में वीडियो को एंड तक देखना, आपके पूरे कंप्लीट जो है डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले क्योंकि स्टूडेंट है वो 2021 का लगभग का-, काउंसलिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट 2022 की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो अच्छे एक शेड्यूल और अपने हिसाब से प्रिपरेशन अगर एग्जाम डेट की अगर बात करें तो काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर एग्जाम डेट इसकी कब होगी। तो एग्जाम डेट की अगर बात करें तो देखिए neet 2022 को एग्जामिनेशन डेट को दो का जो यानी कि दो टर्म्स पर यानी कि यह निर्भर करती है। फर्स्ट आपकी जो सीबीएसई बोर्ड एग्जामिनेशन है उस पर, और सेकंड है आपका कोरोना वायरस जो आपके पिछले साल ही ऐड हुआ था, यानी कि कोरोना वायरस के कारण भी ये एग्जाम है काफ़ी डिले हुई थी, आपको सभी को पता है। और यानी कि सीबीएसई बोर्ड के हिसाब से तो आपको पता है कि सीबीएसई बोर्ड जब भी लगती है उनके लगभग एक या डेढ़ महीने बाद ही ये एग्ज़ाम आपकी कंडक्ट करवाई जाती है, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो सीबीएसई बोर्ड में अपीयर होते हैं तो वो भी आपकी जो है नीट की एग्जामिनेशन देते हैं, तो उनको प्रिपरेशन करने के लिए टाइम देना होता है। तो इसलिए आपकी जो सीबीएसई जो नीट की एग्जाम है ना सीबीएसई बोर्ड के बाद होती है। और दूसरी टर्म्स है आपकी कोरोना वायरस, कोरोना वायरस भी इसके काफ़ी इफेक्ट करता है। तो चलिए इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि आपकी एग्जाम डेट है एक्सपेक्टेड कब तक हो सकती है और syllabus रिड्यूस हो यानी कि syllabus वही रहेगा या थोड़ा अलग चेंज होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एग्जाम डेट की। तो यानी कि अगर सीबीएसई की बोर्ड की बात करें तो सीबीएसई बोर्ड की बात करें तो यहाँ पर देखिए अभी ऑफिशियल वेबसाइट पर देखिए तो यहाँ पर दे रखा है मई जून, मई जून यानी कि मई जून की मई जून में इनकी एग्जामिनेशन है वो कंप्लीट हो जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट के हिसाब से स्टूडेंट। तो ये अगर मई जून में यानी कि स्थिति अगर सामान्य रही, कोरोना वायरस जैसे अभी कुछ केस ओमिक्रॉन के बढ़ रहे हैं, हालांकि ये अभी कंट्रोल में है, और इस प्रकार ही यदि कंट्रोल में रहे तो मई जून यानी कि लगभग हम मानकर चल रहे हैं कि लगभग जून जून में मतलब जून टेन यानी कि 10 जून तक यदि कंप्लीट हो जाती है जो सीबीएसई बोर्ड के एग्जामिनेशन है वो अगर सामान्य स्थिति रही तो, तो जब 10 जून तक यदि कंप्लीट हो जाती है तो आपकी एग्जामिनेशन है वो एक डेढ़, डेढ़ महीने मतलब एक्सटेंड यानी कि 40 या 45 दिन बाद आपकी एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाई दी जाएगी, यानी कि जुलाई लास्ट तक आपकी एग्जामिनेशन है वो होने के पूरे पूरे चांस है। यदि आपकी जो है सीबीएसई बोर्ड एग्जामिनेशन है वो मई जून में यदि कंडक्ट करवा दी जाती है अच्छी तरह से, क्योंकि आपको यदि अब दूसरी बात है कोरोना वायरस भी इसे काफ़ी इफेक्ट करता है। यदि कोरोना वायरस जो आपका ओमिक्रॉन वायरस है यदि ये ऐसा ही मतलब जो नॉर्मल स्थिति रही तो आपकी एग्जामिनेशन है वो लगभग जुलाई लास्ट तक आपकी एग्जामिनेशन है वो कंप्लीट हो जाएगी इस बार 2022 की, यदि स्थिति सामान्य रही तो, क्योंकि ऑफिशियल वेबसाइट पर मई जून दे रखा है सीबीएसई बोर्ड एग्जामिनेशन के लगभग 40 या 45 दिन बाद में आपकी एग्जामिनेशन लगती है। तो स्टूडेंट आपको प्रिपरेशन इस हिसाब से करनी है कि लगभग आपका syllabus है वो मई तक कंप्लीट हो जाए, क्योंकि जु, जुलाई में आपकी एक, क्योंकि एक डेढ़ महीने उनको प्रिपरेशन के लिए भी चाहिए। तो लगभग मगर एक्सपेक्टेड डेट की बात करूँ तो लगभग जुलाई लास्ट में आपकी एग्जामिनेशन है वो हो सकती है स्टूडेंट। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझे पूछ रहे थे कि सर syllabus के बारे में बताओ कि syllabus का क्या पैटर्न रहने वाला है, क्योंकि syllabus है वो, क्योंकि इस बार कोरोना वायरस भी थोड़ा कंट्रोल में आ चुका है, और क्या इस बार पहले वाला syllabus रहेगा या फिर मतलब जो अभी 2021 में था वही syllabus रहेगा। देखिए syllabus मतलब इस हिसाब से हो सकता है क्योंकि काफ़ी सारे अभी भी कोरोना यानी काफ़ी जैसे तीसरी वेव आ रही है, थर्ड वेव जो ओमिक्रॉन है वो अभी भी उसके कुछ केस मिल रहे हैं, यानी कि स्थिति पूरी कंट्रोल में, लेकिन अभी कुछ पता नहीं है। लेकिन हालांकि नाइन्टी प्रतिशत चांस है, नाइन्टी प्रतिशत चांस है कि आपका जो 2021 में जो syllabus है वही आपका syllabus इसमें पूछा जाएगा, क्योंकि मतलब काफ़ी यानी कि इस बार 2022 में तो आपका 2021 का syllabus और अगले साल इसको फिर से वही पुराना वाला syllabus है वो अपलोड किया जा सकता है, क्योंकि इस बार भी जो कोरोना के वो जो केसेज है वो मतलब कुछ कुछ आ रहे हैं। तो स्टूडेंट इस प्रकार आपको जो है, क्योंकि काफ़ी बड़ी एग्जामिनेशन है, इसमें मतलब आप सरकार है वो कुछ भी रिस्क नहीं लेना चाहती है। तो स्टूडेंट इस हिसाब से जो आपके एग्जामिनेशन में जो syllabus की बात करें तो 2021 का syllabus ही आपका रिड्यूस होता है। लेकिन मैं सभी स्टूडेंट को रिकमेंड करूंगा कि अभी तक आप पूरी एनसीईआरटी को कवर कीजिए। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, क्योंकि आपके पास अभी काफ़ी समय है। अगर syllabus के लेकर अगर कुछ बदलाव भी होता है तो भी आपको कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो एनसीईआरटी जो आपकी पुरानी वाली है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, तो उन्हें तीनों को कंप्लीट कीजिए, आपके लिए यह बेनिफिट होगा स्टूडेंट। तो उम्मीद है इस वीडियो में आपको पता चल गया होगा कि कब आपकी एग्जाम डेट होगी। और जैसे ही एनटीए की तरफ से कोई भी अभी ऑफिशियल जो है अनाउंसमेंट नहीं की गई है, लेकिन जैसे ही ऑफिशियल अनाउंसमेंट होगी सबसे पहले इसी चैनल पर मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।